Hello everyone, hope you all are doing good. So today I am here with the question paper of PSTET of the year 2015। तो 2015 में ये question paper आया था जिसकी CDP आज हम सॉल्व करेंगे पेपर वन की, ठीक है जी। तो लेट्स स्टार्ट। पहला क्वेश्चन क्या आया था इसमें, तो आप देख सकते हैं कि पहले क्वेश्चन में उन्होंने बोला है कि जो लॉ ऑफ एक्सरसाइज है वो कंट्रीब्यूशन है of which school of psychology. इनमें से लॉ ऑफ एक्सरसाइज की बात कौन सी चीज़ को लेकर की गई है साइकोलॉजी की। देखो बिहेवियर से रिलेटेड है आपकी, बिहेवियर इन द सेंस कि जैसे लॉ ऑफ एक्सरसाइज मतलब कि जो चीज़ आप बार बार प्रैक्टिस करोगे आप उस चीज़ को ज़्यादा अच्छे से और जल्दी सीखोगे, ठीक है। लॉ ऑफ एक्सरसाइज का मतलब ये है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, कंस्ट्रक्ट तो नहीं करोगे बच्चा, साइको एनालिसिस भी नहीं है, गेस्टाल्ट स्कूल भी नहीं है, तो इसका सही आंसर है बिहेवियरिज्म। आपका बिहेवियर ऐसा होना चाहिए, आप में एबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है जी, ताकि आप उस चीज़ को एक्सरसाइज कर सको, प्रैक्टिस कर सको। तो बिहेवियरिज्म इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, it is said that a teacher should be resourceful. इसका मतलब क्या होता है कि जो एक टीचर है उसको रिसोर्सफुल होना चाहिए। रिसोर्सफुल आप सबको पता है क्या होता है कि जो एक टीचर है वो बच्चों के लिए हमेशा कुछ ना कुछ अच्छा प्रोवाइड करे, जो बच्चे को ज़रूरत है उसकी ज़रूरत को सही करे, ठीक है। तो पहला उन्होंने ऑप्शन दिया है कि टीचर के पास मनी और प्रॉपर्टी होना चाहिए, ये तो बहुत गलत बात है। Second, he should have good contacts with higher authorities, no, इससे बच्चों को क्या फ़ायदा, ठीक है। He should have adequate knowledge to be able to solve the problems of the students, ये बिल्कुल सही है। देखो, he should have a good, good reputation among the students so the authorities are not able to take measures against him, नहीं, वो सिर्फ फोर्थ में बोला गया है कि वो सिर्फ बच्चों के साथ इसलिए रैपो अपनी अच्छी रखेगी टीचर ताकि अथॉरिटीज़ है जो उसको कुछ बोले ना, ये तो बहुत गलत बात है। अपने फ़ायदे के लिए टीचर नहीं करेगा कुछ, ठीक है, वो बच्चों की नीड्स पूरी करेगा। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसका। Now comes up with the third question. Third question में क्या बोला गया है कि कौन सा ऐसा अमेंडमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन का जिसने एजुकेशन को फ्री एंड कंपलसरी कर दिया था six to fourteen years of age के बच्चों के लिए। तो वो कौन सा अमेंडमेंट था, नाइन्टी थर्ड अमेंडमेंट था, 93, ठीक है जी। तो इसका आंसर 93 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, अब बैकवर्ड चाइल्ड वो होता है जो मिड स्कूल करियर में is unable to do the work for the class next below that which is normal for its age, who gave this definition, ठीक है जी। तो ये डेफिनेशन किसने दी है कि जो बैकवर्ड क्लास के बच्चे हैं, जो बैकवर्ड बच्चे हैं क्लास में, ठीक है, मतलब जो पढ़ाई में थोड़े ठीक ठीक हैं, वो होते हैं जो मिड स्कूल करियर में ही अनेबल होते हैं, मतलब वो काम नहीं कर पाते सही से, ठीक है जी। तो ये किसने दी थी बच्चे, बर्टन ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, fifth question, Cultural expectations of male and female behaviour are called. तो ये तो हमें पता ही है, इसको हम क्या बोलते हैं, जेंडर स्टीरियोटाइप बोलते हैं। इसमें इन्होंने स्टीरियोटाइप ना लिख के जेंडर टाइप्स लिख दिया। तो ये तो हमें पता ही है कि मेल और फीमेल को डिवाइड किया गया है, इसको जेंडर स्टीरियोटाइप बोलते हैं, ठीक है जी। तो जो सोसाइटी की हमसे एक्सपेक्टेशंस हैं उनको डिवाइड किया गया है और उनको हम क्या बोलते हैं, डिवीजन को जेंडर स्टीरियोटाइप बोलते हैं, ठीक है जी। Then comes sixth question, उन्होंने बोला Piaget advocated that the needs of tailoring the education of the child according to this level of functioning of this cognitive structure, this is called. कि पियाजे ने बोला कि जो बच्चों की एजुकेशन है उनके लेवल के अकॉर्डिंग, उनके माइंड के अकॉर्डिंग उनको देनी चाहिए, ठीक है जी। जितना मतलब कोई एवरेज बच्चा है उसके अकॉर्डिंग उसको थोड़ी नॉलेज देनी चाहिए, थोड़ा धीरे धीरे उसको पढ़ाना चाहिए अच्छे से। तो ये क्या हो गया, सेल्फ लर्निंग हुई? नहीं। क्लासिफिकेशन करना हुआ? नो। ये तो प्यूपिल सेंटर्ड एजुकेशन हुई कि बच्चे को ध्यान में रख के आपने पढ़ाना है, ठीक है, अपना ही नहीं कुछ थोपना उस बच्चे पे, बच्चे को ध्यान में रख के पढ़ाना है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ आते हैं। उन्होंने बोला कि जो मोरोन्स हैं उनकी आईक्यू लेवल क्या होता है। मोरोन्स वो बच्चे होते हैं जो थोड़े स्टूपिड होते हैं, जिनको हम बोलते हैं ना कि तू तो स्टूपिड है बिल्कुल ही, मतलब थोड़ा थोड़ा सा उनका माइंड इशू होता है, ठीक है, उनको बोलते हैं मोरोन्स, ठीक है। तो उनका आईक्यू लेवल कितना होता है, फिफ्टी वन टू सेवेंटी होता है। ये बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन की बात की गई है कि जो इनसाइट थ्योरी है वो किसने दी थी, तो हमें सबको पता है इनसाइट थ्योरी दी थी कोलर ने, ठीक है जी। तो अगर आपको कोई भी कंसेप्ट क्लियर नहीं है आप मेरी प्रीवियस वीडियो में जाके चेक कर सकते हो, सीडीपी की 42 वीडियोस हैं, वहाँ पे आपको सारे कंसेप्ट क्लियरली मिल जाएंगे। Ninth question, in the trial and error theory of learning law of effect को हम क्या बोलते हैं। इफेक्ट मतलब देखो कोई चीज़ आप पे इफेक्ट कर रही है, आप किसी चीज़ को प्रैक्टिस करोगे आप पे इफेक्ट होगा उस चीज़ का, ठीक है, अच्छे से, अ, प्रैक्टिस करोगे उस चीज़ को। जैसे हमने पहला क्वेश्चन किया लॉ ऑफ एक्सरसाइज, आप देख सकते हो इसमें से दो क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। लॉ ऑफ एक्सरसाइज जब आप प्रैक्टिस करोगे, इफेक्ट मतलब उसका इफेक्ट तो होगा ही, रिजल्ट तो आएगा ही, ठीक है। अच्छे से करोगे तो प्लेजर भी मिलेगा, नहीं करोगे तो पेन भी मिलेगा। तो इसका सही आंसर है बी ऑप्शन। टेंथ क्वेश्चन की तरफ आते हैं। When the problem is seen as having only one answer with all the thinking, कि जब आप कोई चीज़ सोच रहे हो, कोई क्वेश्चन के बारे में सोच रहे हो और आपको वापस से वही आंसर मिलता जा रहा है, उस थिंकिंग को आप क्या बोलोगे? तो सीधी सा आंसर है इसका कन्वर्जेंट थिंकिंग, क्योंकि आप जो भी सोच रहे हो आपको एक ही आंसर मिल रहा है। अगर डाइवर्जेंट थिंकिंग होती तो मतलब आपको बहुत सारे सोल्यूशंस मिलने थे, बट नहीं है, तो क्या हुआ, convergent thinking. Eleventh question, the people with whom person identify most strongly are called. देखो वो लोग जिनके साथ जो पर्सन है दूसरा वाला वो अपने आप को स्ट्रांगली आइडेंटिफाई कर पाता है, उनको वह बोलते हैं इन ग्रुप्स। आप किसी के साथ कम्युनिकेट करोगे तो आपको पता लगेगा कि आपकी कहाँ खामियाँ हैं, कहाँ के आपकी अच्छाई है, ठीक है जी, इन ग्रुप रहकर। Then constructivism as a theory emphasizes. Constructivist क्या होता है कि जब आप बच्चे की नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करते हो तो ये जो थ्योरी है ज़्यादा फोकस किस पे दे रही है, the role of a teacher in learning, memorising information, the role of imitation, ये नन ऑफ these. तो इसका सीधा सा आंसर है नन ऑफ these, क्योंकि इनमें से कोई भी नहीं है। नेक्स्ट आते हैं थर्टीन क्वेश्चन पे, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि most of the time question paper में रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन कि जो एक फीमेल टीचर है उनको प्राइमरी स्कूल लेवल पे अच्छा टीचर माना क्यों जाता है। क्योंकि देखो जो एक फ़ीमेल होती है पहले तो वो बच्चों को बहुत अच्छे से ध्यान रखती है, ठीक है जी, अपने बच्चों की तरह समझ के ट्रीट करती है, तो उस फीमेल को हम एज अ प्राइमरी लेवल की टीचर रखते हैं, ठीक है। पहला क्योंकि वो डील कर सकती है स्ट्रेसफुल सिचुएशन से, नो। क्योंकि वो रेडी होती है लो सैलरी लेने के लिए, no. Greater need to earn the livelihood, no. तो सही आंसर है D, they are more apt to perform multiple roles and are also flexible, कि एक फीमेल ही मल्टीपल रोल्स प्ले कर सकती हैं और फ्लेक्सिबल होती है, मतलब उस अकॉर्डिंग अपने को ढाल लेती हैं फीमेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन is कि जो एक बच्चा है वो 16 को 61 लिख रहा है और वो कंफ्यूज हो रहा है और डी और बी में, तो इस केस में उसको कौन सी प्रॉब्लम आ रही है। ये डिसेबिलिटीज़ में से क्वेश्चन आया है कि उसको क्या दिक्कत है। देखने में दिक्कत तो नहीं है देखो, क्योंकि वो 16 और 61 भी कैसे लिखता अगर नहीं दिखता। Mental impairment, learning disability, mental retardation. तो इसका सीधा आंसर है लर्निंग डिसेबिलिटी, क्योंकि उसको लर्न करने में दिक्कत आ रही है, उसको समझ नहीं आ रही वो चीज़, कंसेप्ट नहीं आ रहा उसके माइंड में exactly. Then comes the next, Who among the following psychologists explain intelligence in the term of primary mental abilities? तो इनमें से कौन सा ऐसा साइकोलॉजिस्ट है जिन्होंने एक्सप्लेन किया प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ पे? तो इसका सही आंसर है थर्स्टन, डी ऑप्शन, ठीक है जी। Next question, development means a series of progressive changes in orderly and predictable pattern as a result of maturation and experience. कि मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस से ही लर्निंग होती है, ये किसने बोला था? ये हरलॉक ने बोला था। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से कर लेना।
So now let's come to the seventeenth question. उन्होंने पूछा है कि सबसे इम्पॉर्टेंट चैलेंज एक टीचर के लिए क्या होता है। तो हम सबको पता है एक टीचर का सबसे इम्पॉर्टेंट चैलेंज, सबसे इम्पॉर्टेंट काम क्या होता है, बच्चों की नीड्स को समझना और उनकी नीड्स को फुलफिल करना। ये एक टीचर की सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, बच्चों की नीड्स को समझना।
नेक्स्ट क्वेश्चन उन्होंने पूछा है कि जो एक चाइल्ड है, एक बच्चा है, वो दूसरे बच्चे को चुप करवा रहा है जो रो रहा है by offering his a toy, ठीक है। तो उस बच्चे ने दूसरे बच्चे को अपना टॉय दे दिया उसको चुप करवाने के लिए। ये जो बिहेवियर है बच्चे का कि वो दूसरे बच्चे को चुप करवा रहा है, तो मतलब क्या इस, ये क्या बता रहा है हमें कि बच्चे में सोशल और इमोशनल डेवलपमेंट हो चुकी है, वो दूसरे की इमोशंस को समझ पा रहा है, उसको बोलते हैं सोशल इमोशनल डेवलपमेंट। नेक्स्ट, पियाजे ने जो थ्योरी दी थी उसमें कितने स्टेजेस थे कॉग्निटिव डेवलपमेंट के, तो हमें बहुत अच्छे से पता है उन्होंने चार स्टेजेस की बात की, की थी, S P C and F, sensory motor, pre operational, concrete operational and formal operational. पियाजे की पूरी, पूरी थ्योरी आपने पढ़नी है, पता करना है आपने सब कुछ उसके बारे में, तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं। देन वाइगोत्स्की की बात आते हैं, जो वाइगोत्स्की है उन्होंने सोशल डेवलपमेंट की बात की थी। तो जब जो वाइगोत्स्की की थ्योरी थी चाइल्ड डेवलपमेंट को लेकर वो क्या थी, is a product of social interaction. Vygotsky ने कहा था कि जो बच्चा है वो सोसाइटी में रहकर ज़्यादा अच्छे से सीख सकता है। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, twenty first, cephalocaudal trend imply. Cephalocaudal आप सबको पता है, फ्रॉम हेड टू फुट जब हमारी डेवलपमेंट होती है उसको सिफेलोकॉडल बोलते हैं। तो उसमें देखो आपकी मसल की कंट्रोल भी आ जाती है, आपकी प्रोग्रेस भी होती है क्योंकि डेवलपमेंट का हिस्सा है, और कोऑर्डिनेशन तो है ही है। तो दोनों मतलब इसमें क्या आएगा, प्रोग्रेस की जगह ये दो चीज़ें आएंगी, मस्कुलर कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन प्रॉपर है, ठीक है। तो दोनों both A and B, D option आपका बिल्कुल करेक्ट है। देन कम्स नेक्स्ट, सोशलाइजेशन की बात आई है। सोशलाइजेशन और सोशल डेवलपमेंट ये एक प्रोसेस है जहाँ पे बायोलॉजिकल इंडिविजुअल एक ह्यूमन पर्सन में कन्वर्ट होता है। ये चीज़ किसने बोली थी, तो वो हरलॉक ने बोली थी। सोशलाइजेशन की बात ज़्यादातर हरलॉक ने ही बोली है। Meaning of I L F E, I L F E का मीनिंग क्या होता है, तो इसका मीनिंग बहुत सिंपल है, इंक्लूसिव लर्निंग फ्रेंडली इन्वायरमेंट, कि हर एक बच्चे को इंक्लूड करना है, चाहे उसको कोई डिसेबिलिटी है, उसको नॉर्मल बच्चों के साथ ही बिठाना है, इंक्लूसिव करना है अपनी मतलब स्कूल को, मतलब हर एक बच्चे को इंक्लूड करना है। Then comes the school may be regarded as a social invitation to serve the society for specialized teaching of the young. ये किसने बोला था, ये ऑटोवे ने बोला था। Then a child studying hard for the getting scholarship, एक बच्चा है वो सिर्फ स्कॉलरशिप पाने के लिए कि हाँ मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी, ठीक है, तो उसके लिए मेहनत कर रहा है, तो वो कौन सी मोटिवेशन हुई, वो एक्सट्रिंसिक हुई, क्योंकि इंट्रिंसिक तो होता है अपने प्लेजर के लिए आप कुछ कर रहे हो, एक्सट्रिंसिक होता है जब रिवॉर्ड पाने के लिए आप कुछ कर रहे हो, तो ये रिवॉर्ड ही हुआ ना, स्कॉलरशिप पाने के लिए पढ़ रहा है सिर्फ वो, तो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन होती है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन 26, इसमें पूछा गया है कि जो टीचर की इफेक्टिवनेस है टीचिंग में वो हम कहाँ से जज कर सकते हैं, मतलब कैसे जज करेंगे कि जो एक टीचर है वो अपनी पढ़ाई में मतलब पढ़ाने में कोई मतलब छोड़ नहीं रहा है, कोई भी चीज़ अच्छे से पढ़ा रहा है, हमें कैसे पता लगेगा, कैसे हम उसकी टीचिंग को जज कर सकते हैं कि वो बच्चों की नीड्स को फुलफिल कर रहा है टीचर।
अच्छे रिजल्ट्स लेके आके? नहीं। Raises the IQ? No, it stimulates the learners thinking. बच्चों की थिंकिंग जब डेवलप होने लग जाए तो हमें पता लग जाता है कि एक टीचर बहुत अच्छे से पढ़ा रहा है, तभी तो बच्चा अच्छे से सोच पा रहा है। Then comes twenty seven question, इनमें से कौन सा मेजर नहीं किया जाता इंटेलिजेंस टेस्ट से? Ability to learn, ability to apply one knowledge, ability to think divergently and to perceive relationship. देखो थिंक डाइवर्जेंटली ये तो बच्चे की थिंकिंग है ना, तो ये आप कोई टेस्ट करके नहीं पता कर सकते, बच्चे की आईक्यू नहीं पता कर सकते आप इस चीज़ से। Then comes the next twenty eight question, तो जो कोलबे की मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी थी वो किससे रिलेटेड थी? वो पियाजे की मॉरल डेवलपमेंट स्टेजेस से ही रिलेटेड थी। कोलबर्ग की थ्योरी पियाजे की थ्योरी से रिलेटेड थी। नेक्स्ट कम्स बेस्ट वे क्या है अगर किंडरगार्टन के बच्चों को आपने डील करना है उनके मिसबिहेवियर से, कि जो बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के, वो मिसबिहेव कर रहे हैं एक दूसरे से, आप उसको कैसे डील करोगे? पनिश करोगे? नो। इग्नोर करोगे? नो। पनिशमेंट दोगे? नो। उनकी एनर्जी को चैनलाइज करोगे इन द पॉजिटिव डायरेक्शन, उनको बताओगे कि बच्चा ये चीज़ गलत होती है, ये नहीं करना चाहिए, उनको पॉजिटिव चीज़ें सिखाओगे आप। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। उन्होंने बोला है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो इम्प्रूव कर सकते हैं अपनी कॉम्प्रीहेंशन को of the writing material. Writing अच्छी करनी है उन्होंने, अपना मतलब कोई ऐसे दे दिया वो खुद से बनाएंगे, वो कैसे बनाएंगे? स्ट्रैटेजी यूज़ करके एस क्यू फोर आर की। इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है सर्वे। पहले आप सर्वे करेंगे, आप क्वेश्चन देखेंगे कि क्या है, उसको रीड करेंगे अच्छे से, फिर अपने वर्ड्स में रिसाइट करेंगे, फिर उसको लिखने की कोशिश करेंगे और फिर आप रिव्यू करेंगे कि हाँ जो मैंने लिखा है क्या वो सही है। तो इसका फुल फॉर्म यही होती है। कई बार फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो ध्यान रखना एस क्यू फोर आर मतलब एस फॉर सर्वे, क्यू मतलब क्वेश्चन, फोर आर मतलब R, read, recite, write and review. ठीक है जी। तो I hope today's video is useful for you. Thank you very much and please don't forget to like and subscribe my channel for further videos.